हैलो दोस्तो नमस्कार स्वागत है आपका अपने यूटूब चैनल हाई एजुकेशन चोन में मैं हूँ राज दोस्तो जैसे कि दोस्तो ग्राम सचीव पटवारी और केनाल पटवारी से समंदित हमारी स्रीच चल लई थी इसके दोस्तो टू पार्ट भी हमने अपडेट कर द दिया है वो बुक जितना जल्दी हो दोस्तो परचेज करके जो है आप स्रड़ी कर लें उस बुक का दोस्तो दोड़ा साथ डेमो जो है वो मैं आपको दिखा देता हूँ तो यह बुक का दोस्तो में पेज रहेगा इसमें 4800 प्लस क्योशन दोस्तो आपको MCQ टाइप मिलें पंचायती राज समंदीत कुछ दोस्तो पार्ट रहेगा हरियाना करंट अफेर 2020 से लेके 21 तक की संपूर्ण करंट अफेर दोस्तो इसी बुक में आपको दी जाएगी बुमापन समंदी विवस्ता क्या होती है बुरा जैसो विवस्ता या दोस्तो जरीब जरीब का जो पर या पेटियम के थुरू और दोस्तो दिये हुए वट्सप पर आपको मैसिज करना है इसके लाव दोस्तो इसके अंदर जो है क्या-क्या क्योशन आपको देखने को मिलेंगे वो मैं आपको बता देता हूं ठीक है जैसे पटवारी समंदी 2000 क्योशन मिलेंगे 2020 की संपूर स्थायव पर ग्लाट करने के लिए क्योशन और सो इसकी भूम आपन रजय सवेऌस्टा के अंदर घताता है भूख रीशी का record कौन सा है इसमें से भूख रीशी का record देखना आपको कौन सा है गिर्दावरी पंचनामा खतोन नहीं सुझाता तो इसमें right option ये रहेगा गिर्दावरी जो होती है दोस्तों वो एक भूख रीशी का सबबी पूरnh record होती है जैसे ये book को जितना जल्दी हो पर chase कर लें और सारे के सारे क्योशन जो है इसमें दिये हुए है वो cover कर लें सिरीज हमारी चलती रहेगी लेकिन सारे क्योशन जो है हम सिरीज में नहीं करवा पर आए 117 पेज की दोस्तों ये PDF आपको provide कर वाई जाएगी तो आज का दोस्तो सबसे पहला और स्यांदार क्योशन है हमारा एक खतोनी में कुल कितने खाने होते हैं खानों की संख्या दोस्तो पूछी गई है तो सबसे पहले तो हमें खतोनी पता होना चीए कि खतोनी क्या होती है खतोनी दोस्तों क्या होती है पिछली वीडियो के अंदर कंप्लेटी जो आपको बताय जा चुका है तो राइट औपशन जो रह्एगा जो ओपशन हमारा बी रहेगा बाहर है एग खतोनी में कुल खानों किसंख्या थो आपको बाहर हूती है जैसे गरोनी भी है एक गरोनी होती दोस्तों पहले क्या होता था ना प्राचीन काल के अंदर जो है बूमी जो होती थी वो मोखिक रूप से ही करया विकरय होता था ठीक है फिर इनको दोस्तों लिखित रूप में लिया जाने लगा तो उसको गरोनी कहा जाता था प्राचीन काल में ये भी दोस्त एक क्रीशियों के भूमी का अबिलेख और एक अधिकार पत्तर है जिसमें किस का किस भूमी पर मालिकाना हक है वो दोस्तो उसके अंतर जो है वो अंकित रहता है खसरा भी दोस्तो सेम रहेगा इसमें क्रीशियों के भूमी में कौन सी फसल बोई गई कब कितनी फसल हुई कौन सी नस्ट हुई तो वो उसके बारे में जो है इसमें पूरा नोट रहता है तो उसको दोस्तो हम खसरे से डिलेटेड नोट कर सकते हैं तो राइट ओप्सन हमारा भी रहेगा 12 खाने दोस्तो एक खतोरनी में होते हैं नस्ट जो क्यों सन रहेगा वो भी कहा जाता था नंबरदार नहीं लंबरदार उस टाइम कहा जाता था ठीक है तो वही क्या करता था गाउं से कर वसूल करके company को देता था उसका कारिया होता था ये ठीक है तो गाउं को महाल कहा जाता था उस टाइम गाउं को क्या कहा जाता था महाल कहा जाता था तो उसी टार्म से ये महालवाडी विवस्ता लागू होगी थी उस टाइम इसी विवस्ता को महालवाडी विवस्ता का नाम दिया गया थ थे उनके द्वारा दोस्तो 1819 के अंदर जो है इसको प्रभाव से जो है लागू किया गया था और इसके अंतरगत महालवाडी विश्था के अंदर कितना प्रतिशत का भू बाग आया था तो ये दोस्तो 30 प्रतिशत का भू बाग जो है जो हमारी महालवाडी प्रताती इसके आया था जिसमें भूमी का स्वामितव या मालिकाना हक उनका दोस्तो होता था तो राइट उप्शन जो हो जाएगा वो उप्शन हमारा रहेगा महलवाडी वस्ता की दोस्तो हम बात कर रहे हैं नेश जोक्योशन दोस्तों रहेगा निमन में से कौन सी तालिका समय समय पर होने वाले स्वामितव अधिकार को दर्शाती है तालिका दोस्तों इसमें पूछी गई है तो राइट ऑप्षन की बात करें तो ऑप्षन हमारा भी रहेगा सजरा नसब सज्रा नसब के अंतरगत दोस्तों जो है, यह इसी तालिक वहती है, तो उनकी जो जमिने जो इनके नाम होती रहती है, वन्सावली जिसको हम कहते हैं, तो सवामितव अधिकारों को यह दरसाती है, उसको सज्जरा नसब कहा जाता है निमन में से कोन सी तालिका समय समय पर होने वाले सवामितव अधिकानों को दर्शाती है तो उसको कहा जाता है सज्जरा नसब राइट ओप्सन हमारा रहेगा ओप्सन बी next जो क्योस्टन दोस्तो रहेगा पंचाइज समीती दवारा बनाए गई योजना को कोन लागू करवाता है दोस्तों गराम सचीव से रिलेटर ये क्योशन स्यांदार बनता है सबसे पहला क्योशन हम इसको कह सकते हैं गराम सचीव से जुड़ा हुआ ठीक है तो यहां पे जो क्योशन पूछा गया है न वो ठीक है यह डीडीपी ओ क्या है बीडीपी ओ क्या है यह बुबुक के अंदर दोस्तों इनकी completely full form और इनके क्या क्या कारी है वो बताए गए हैं तो पंचाइज समीती दवारा बनाए गई योजनाओं को कौन लागू करवाता है तो बीडियू दोस्तों इसको हम कह सकते हैं बलोक विकास अधिकारी इसके लाव दोस्तों पसुपन या दोस्तों पसुपालन या दोस्तों पसुचिक्चा समंदी सेवा का विकास और विस्तार करना ठीक है खाद्या और गराम कोटी उद्योग जो होते हैं गराओं के अंदर उनको दोस्तों विकास करना ठीक है और गर पूरे ग्रामीन वेवस्था के अंतरगस पूरी जलापरती का एक टाइप से जो है योजना बनाना ठीक है एक टाइप से ग्राओं का पूरा जो लेखा जोका होता है तो पंचायच समीती की दवरा जो है इनका लागू करवाना रहता है जो इसका अधिकारी होता है बीडियो ठीक है? यह बीडियो के मुख्य-मुख्य कारिये जो है, रहते हैं, सिक्ष्या के जतर में, यह दोस्तों, सडक, बवन, निर्मान, इन सभी का कारिये जो है, देखना जो है, इनका मुख्य कारिये रहता है, समचायच समीती दवरा, बनाए गए योजनाओं को कौन लागो करव नेक्स जोकरशन दोस्तों यदि पंचायत भंग हो जाती है तो उसे की सवधी के दुरान पंचायत की दोस्तों बात की गी है तो ये 6 महिने का टाइम दोस्तों ये होता है हमारा कितना 6 महिने का ठीक है ये 6 महिने जो होते हैं दोस्तों ये दिनों में दिये हो है तो 180 दिन हो ज disciples time दोटर्एम्ल के दवारा या दोस्टों की दवारा जो है लागू की अकबर का साषनकाल के बाट कई बार पूहिशना जाता है यह क्या होता था यह दस वरस का वह बना दे जो पारत कीया जाता था ठीए अस शाल किक्व और से लेकर सितक अकबर के सासनकाल के दोरान दोस्तों लागू की गई थी इसका एक और नाम था जिसको आइन ए दसाला नाम लिया जाता था आइन ए दसाला या दोस्तों दसाला पदती मुगल समराज्य की दोस्तों यह जो है पदती रही है बास अकबर के सासनकाल में राजा टो कौन पंचायच समीती के बजट या खाते की एक निर्दारित फीस देकर जांच कर सकता है। समीती के कारिया की बात करें दोस्तों हम पंचायच समीती के कारिया की ग्राम पंचायच की योजना त्यार करना, क्रीसी, पसुपालन, गरीबी और अनेक कारिया मकरों का ध्यान रखना और उनका विकास करना ठीक है। इसमें कौन-कौन सामिल होता है तो स्ट, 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 जर्नल या दोस्तों यह सभी परकार के जो है इसमें सामिल हो सकते हैं। तो राइट उप्सन जो रहेगा, वो उप्सन हमारा यह रहेगा, पंचायच समीती सदेश्य हैं। नैस जो कोशन है दोस्तों वो है हमारा निमन में से भू सरवेक्षन का मुख्य उदेश्य के हैं। मुख्य उदेश्य दोस्तों यहां पर पूछा गया है, वैसे उदेश्य की दोस्तों हम बात करें तो यह सभी जो उदेश्य है ना, यह बू सरवेक्षन के मुख्य ही रहते हैं। में सबसे भारी चेन कौन सी होती थी, यानि दोस्तों सबसे बजनी चेन, जिसका सबसे ज़ादा बजन होता था, वो क्योशन पूछा गया है, राइट ऑप्षन की दोस्तों हम बात करें, तो इसकी लंबाई जो होती थी, वो 165 फिट की होती थी, कितनी? 165 फिट की, ठीक है अंगलों में कई बार दे दी जाती है कि साहाजानी गजब का नाम से भी दोस्तों इसको जाना जाता था तो साहाजानी गजब की जो है लंबाई कितनी होती तो कई बार 42 उंगल दे दी जाती है पिछली वीडियो के अंदर अकभरी चैन का भी जिकर दोस्तों जिसको इलाही गज के रूप में जाना जाता था तो वो भी क्योशन पूचा जा चुका है ठीक है तो यहां से बार-बार क्योशन यह जो है एक्जाम में पूचा जाता है जैसे गंट्री चैन की लंबाई कितनी होती है तो 132 फिट होती है हमने पिछली वीडियो में दोस्तों ये क्यों सनक बर किया था तो राइट ओप्सन जो रहे गा इसका दोस्तों यह रहेगा हमारा सहाजानी चेन की लंबाई सबसे अधिक जो होती थी तो next जो question दोस्तो हमारा रहेगा वो रहेगा कहरपतवार की स्रीतू से समगदी दोस्तो सबसे पहले तो हमें कहरपतवार पता होना चीए कि होता गया है तो एसे पोदे जो अवांचित स्थानों पर बिना बोई समय उग जाते हैं ठीक है किसी भी स्थान पर बिना बोई हमने बोई नहीं फिर भी उग गए ठीक है तो ये एक टाइप से फसलों को विभिन रूप में सत्ती पहुँचाते हैं अलग-अलग रूपों में क्या करते है फसलों को नुकसान पहुचाते हैं ठीक है जो है उपज को हानी पहुचाते हैं टोटल उपज को हानी पहुचाते हैं तो इस पूरी अपरणाली को जो है हम खर्पतवार कहते हैं ठीक है खर्पतवार का उधारन जैसे हम ले सकते हैं जैसे गेहों की फसलों गाते हैं तो इस वर्षिये खर्पतवार, दवी वर्षिये खर्पतवार और भहू वर्षिये खर्पतवार यहां से दोस्तों खर्पतवार से क्योशन हो सकता है एक्जाम में पूछ लिया जाए next equation है दोस्तों तो इसका जो right option रहेगा वो दोस्तों B रहेगा खरपतवार किस research सबंदित है तो यह दोस्तों वर्षा रिटू से है जिसे वर्षा का मोसम होता है तो उस समय जो है यह अधिक जो है घरपतवार की वेदाईश जो है वो अधिक बढ़ती है तो right option हमारा हो जाएगा option B next question है खेत में फसल के नुकसान का कारण हो सकता है तो खेत में फसल के नुकसान की दोस्तों हम बात करें तो सूखा भी हो सकता है, बाड भी हो सकती है, ओलव रिष्ट भी हो सकती है निमन में से कौन दहसाला प्रनाली का भाग नहीं है, भाग दोस्तों यहां पर पूछा गया है कि कौन दहसाला प्रनाली का जो है वो भाग नहीं है ये अचसी एक्जाम नहीं सुरी बिहार और अलग स्टेट के एक्जाम हुए ना पटवारी के एक्जाम में ये चाचरवाला सब से ज़्यादा पूछा गया है ठीक है क्योंकि तो अमने All Over India Level के जो पटवारी के एक्जाम होए है उनकी पूरी सर्वे की है क्योंकि अचसी खुद एक्जाम नहीं जो है बनाती है अधर स्टेट की कमपनियों को ठेका दिया जाता है और वो कमपनिया वहीं का सलेबस पटवारी सबंदित उठाकर जो है अचसी एक्जाम में क्योंसन देती है इसलिए तो आपने देखा होगा कि जब हमारी हरियाना की बुक पढ़ते हैं तो हरियाना के क्योंसन उसमें मिलते नहीं है इसलिए हमें क्योंसन दोस्तों अपने बुक के अंदर नहीं मिलते हैं तो चाचर सबद का क्या आर्थ होता है दोस्तों ठीक है तीन या चार साल में खाली पड़ी होई भूमियां उसको एक बार सिंचित करना तो चाचर हो जाता है और बंजर जिसमें पांच सालों तक कोई खेती ना की जाए या दोस्तों बहुत लंबे टाइम तक कोई खेती की ना जाए पोलज क्या होता है दोस्तों ठीक है जो नेमित रूप से खेती की जाती है उसको पोलज कहते हैं तो इच लेवल के क्योश्टन है साचर बंजर पोलज से बनते हैं जो हमें कवर करना जुरूरी एक पर्ति होता है पर्ति भी होता है जैगा पर्ति भूमी जिसको बोलते हैं क्रीसी साख समीतियों के अंदर क्या नहीं है सामिल नहीं है आग सो question पूछा गया है right option की दोस्तों बात की जाए तो option रहेगा हमारा D सुदूरिये bank ये दोस्तों SI जो cooperative का जो exam होना है SI society cooperative bank का एक exam है वहाँ से क्योशन दोस्तों ये उठाये जाएंगे इनकी हमने special book का कारिये शुरू किये कर दिया है हपते या दोस्तों 5 दिन बाद हमारी SI cooperative society उनकी जो बर्तियां आई थी 4500 पलस थी कुछ तो उनका total निचोड निकाल के syllabus का जो है उनकी हमारी book आ जाएगी ये सबी है केंदर ये bank है भूमी विकास bank है प्रांती ये बेंक है ये सबी है लेकिन सुदूर ये bank जो है इसमें सामिल नहीं है खसरा और खतोनी कौन तियार करता है बहुत ही अच्छा क्योशन है right option की बात करें तो option B हमारा right रहेगा पटवारी पटवारी जो होता है दोस्तों वो खसरा और खतोनी तियार करता है इसके लाओ दोस्तों पटवारी के और क्या क्या कारिये होते हैं जैसे भू अभिलेक तियार करना भू अभिलेक सबसे मुख्य कारिये तो ये होता है भू अभिलेक तियार करना उसके बाद दोस्तो भू रजसो संगरन करना भी इनका कारिया होता है अपात कालिन सहायता के लिए ये तियार रहते हैं पटवारी इनका ये कारिया रहता है रजसो अभियानों का संचालन करना रजसो अभियानों रजसो के अंदर कितने योजनाएं चलाए गई कितने अभिय चलाए गई उनको संचालन करना पटवारी का कारिया रहता है इसके अलाव दोस्तों पूरे समस्थ ग्रामेंड विकास करना इनका मुख्या कारिया भी माना जाता है इसके अलाव दोस्तों सरकार के जो विभिन कारिया जो चल रहे हैं ठीक है उनमें इनका स्योग करना ठीक है इनका पूरी तरह से स्योग करना, जो है पटवारी का कारिया है, मना जाता है, तो right option हमारा हो जाता है, option B, next question दोस्तों रहेगा, कौन सा समराट भूमापन के लिए इलाही गज का परियोग करता था, समराट दोस्तों पूछा गया है, कौन सा ऐसा समराट था, जो इलाही गज क का परियोग करता था, right option के दोस्तों हम बात करें, तो option C रहेगा हमारा, aqbar, aqbar जो था ना, और इलाही गज का परियोग करता, यह इलाही गज क्या था, तो माप तोल के पेमाने के लिए यूज करने के लिए इलाही गज चलाये गया था, ठीका, माप तोल के लिए, जिसे दोस्तों एक क्योंसन यहां से अकबर से लेटर पता है क्या पूछा जाता है कि वो किसके दबारा चलाए गया तो ऐसे हलके फूल के क्योंसन दोस्तों इनसे लेटर जो है एक्जाम में काफी बार देखने को मिलते हैं तो इसके right option के बात करें तो option हमारा C रहेगा अकबर के दोबारा जो है ये हमारा जो है इलाही गज का प्रियोग जो है किया जाता था इलाही गज से लेटे दोस्तों पहले भी exam में जैसे history के हम बात करें तो वहाँ से भी question पूछा दे एक इलाही गज होता है और एक सिकंदरी गज होता है ठीक है इलाही गज जो होता है दोस्तों वो तो होता है 41 अंगुल का और जो अक सिकंदरी गज होता है वो दोस्तों होता है 49 गज तका यह 49 अंगुल की दोस्तों हम बात करें है ठीक है तो यह सबसे बड़ा इन में से कौन है इन में से बड़ा है इलाई गज इलाई गज से छोटा कौन है वो है दोस्तों सिकंदरी गज तो यह दोने के दोनों के दोस्तों एक्जाम में फूसे जा सकते हैं. Next जो किसान दोस्तों रहेगा, निमन मेंसे कौन सी विशेषता एक गरामेन किसान की है. एक गरामेन किसान की दोस्तों हम बात करें, तो right option जो रहेगा, वो रहेगा हमारा option D. छोटे किसान, सजजन किसान, पूंजी पती किसान, तो ये सभी परकार के किसान जो है, एक स्नियुक तुरूप से गरामेन शेतर का जो है विकास करते हैं. तो right option हमारा हो जाता है, option D. Next जो किसान दोस्तों रहेगा, जमीन का सर्वे नंबर मालिकों की जानकारी नहेत होती है, जमीन के सर्वे नंबर में मालिकों की जानकारी जो है क्या नहेत होती है, right option की दोस्तों बात करें, तो option हमारा C रहेगा, खसरा नंबर और खाता नंबर, जमीन के सर्वे में मालिकों की जानकारी रहती है तो right option हमारा हो जाता है option C, खसरा नंबर और खाता नंबर ये दोनों परकार की जानकारियां जो है उसमें रहती है तो right option हमारा हो जाता है option C next equation है वो है दोस्तों हमारा किसी उदस्य की पूर्ती के लिए मिल जूल कर कारिया करना जिस से उसे कारिया को असानी से किया जा सके उसको कहते हैं तो उसको दोस्तों सहेकारिता नाम से जानते हैं क्या जानते हैं सहेकारिता नाम से ये सहेकारिता सबस दोस्तों वहीं से जुड़ा हुआ है साहिकारिता जो है साई कोपरेटिव सोसाइटी बैंक से जो है वहाँ से जुड़ा हुआ है और वहीं से रिलेटेट दोस्तों हमने पूरा सलेबस अभी तियार कर दिया है उनकी जल्द हमारी बुक जो है मार्केट में आ जाएगी तो किसी उद्श्य की पूर्ति के लिए मिल जुल्कर कारिय करना जिससे उस कारिय को असानी से किया जा सकते है उसको कहां जाता है सहिकारिता नएक जो कोकारिता था थीक है तो 2014 वरस के अंदर दोस्तो गरामीन कोसल से जुड़ी हुई है तो गरामीन से अंदर के पटवारी या दोस्तो किसी भी गराम से लेटेर पूछा उठाया जा सकता है इसलिए गरामीन से पर जितनी भी योजनाई जो चलाए गई है ना जो काम्याब भी रही है तो उपसन दोस्तो के बारे में थोड़ा सा दोस्तो कवर जरूर कर लिए जितनी भी योजनाई चल रही है तो राइट ऑपसन हमारा हो जाता है ऑपसन बी जाएगा वो जाएगा option हमारा B next question दोस्तों हमारा रहेगा next question हमारा नील विद्रोह का मुख्या कारण क्या था दोस्तों नील विद्रोह जो था न वो क्या था कि उत्पादन पर लगान से समंदिता इसलिए यहां से question उठाया जा सकता है नील विद्रोह से जुड़ा हुआ नी कि जो किसान थे बंगाल के उनको नील उत्पादन के लिए जो है प्रिरित किया गया उनको फोर्स किया गया एक टाइप से ठीक है उनको जबरदस्ती कहा गया कि नील की खेती करूआ ठीक है तो वहां के मजदूर थे खेती करते उन्होंने जो है नील की खेती करने से मना कर दि तो इसलिए दोस्तों यह नील वी द्रोग के नाम से जाना जा सकता है उत्पादन पर अधिक लगान से दोस्तों यह जो है शबंदित रहा था तो राइट ऑप्वित ओप्सन जो रहेगा वो रहेगा वो रहेगा भूमापनकारियक इसके दोरान सुरू हुआ था बूमापनका तो इस रूप में जो है ये किसानों से कर्वसूलते थे उनसे अपना हिस्सा लेते थे तो राइट ओप्सन जो रहेगा इसका दोस्तो ओप्सन हमारा रहेगा सी सेर साह सूरी नेक्स जो क्योशन है दोस्तो वो है हमारा सथाई बंदोबस्ते मिलती जूलती पर्था कौन सी है कर देते रहते थे तब तक दोस्तों उनको मालिकाना हग उनका बना दिया था और जब वो दोस्तों नहीं देते थे अपना जो है कर या लगान तो उनको मालिकाना हग से अठा दिया जाता था तो यह दोस्तों सथाई बंदोबस्त या दोस्तों इस्तमदारी पर्था के रोप म तो ये थे दोस्तो आज के हमारे कुछ शांदार और most important question वीडियो को दोस्तो लाइक नहीं किया तो लाइक जुरूर करतें ठीक है दिये वे नंबर पर दोस्तो वाटसप मेसेज करके आप हर्याना करंट अफेयर, कंप्यूटर, साइंस, किसी भी प्रकार की दोस्तो नेक्श पार्ट में तब तक दोस्तो नमस्कार जैहर रियाना जैवारत